हालो फ्रेंट्स कैसे आप सब आशा करते हो आप लोग कुशल मंगल होंगे मेरे यूटूब चैनल में आप सभी का सौगते आज में बनाने वाली हूं कच्छी कैडी का मीठा अचार आम का मीठा अचार चलिए स्टार्ट करते हैं इस तरह से हमें आम की चिल्टे निकाल देना है हमें कच्छी कैडी लेना है पका हुआ नहीं लेना है अब हमें से गिसेंगे चलिए आप इस तरह से गिस कर ले ले यह देखिए इस तरह से अब मैं डालूंगी इसमें एक वाटी शक्कर ते शक्कर डालेंगे आम और शक्कर को हमें दोनों को मिक्स कर लेना है इस तरह से मिक्स कर लेंगे और हम हम इसे गैस पे रखोंगे पखने के लिए ​ इसतरह से हमारा सकर भी गलheart जाएगा और हमारी कैडी पख जाएगी यह दिखिए थोड़ा थोड़ा इसमें पानी भी छूट रहा है कैडी का और सक्कर का इस तरह से हम गैस पर रख देंगे लो फ्लेम पर ताकि हमारी कैडी पकती रहे तब तक हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं अब हम इसमें डालेंगे पच पोरण पच पोरण में है कल मेथी मेथी मंग्रेल और बड़ी सब को हमें थोड़ा सा भून लेना है और इलाइची को दरदरा करके हमें डालना है इस तरह से हमें थोड़ा पच पोरण को दरदरा कर लेना है और इलाइची को इस तरह से कोटके ले लेना है चलिए अब हम पच पोरण को डालते हैं यह ऐसमें सारे मसाले दालें दींगा दिखिए हैं इस तरह से मिक्स करे और अचार बन कर रेडी हैं यह देखिए देखने में कितना टेश्टी और यम्मी लग रहा है हमें इसे बहुत ज्यादा ट्राय नहीं करना है आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं यह खाने में बहुत ज्यादा टेश्टी होता है कुछ खटा कुछ मीठा कुछ चट अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले मिलते हैं नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई